हेलो एवरीवन, सर आज आपका CA FOUNDATION का अकाउंट्स का पेपर था, मेरे हिसाब से अच्छा ही गया होगा मोर और लेस। पेपर उतना कोई ट्रिकी नहीं था, एक दो क्वेश्चन थे थोड़े से ध्यान रखने के, और बाकी तो आपका क्वेश्चन इजी था। पार्टनरशिप एडमिशन ही आया और बाकी चैप्टर्स भी जैसे बहुत सोचे थे वैसा ही आया। Account current was very important, it came. अब जो हो गया उसके बारे में सोच के कोई फायदा नहीं है। अगर तुम पास हो सकते हो तो it is very good, you should prepare for your next paper. Law, law and BCR में बहुत स्कोर हो सकता है, बीसीआर बहुत ईजी है, लॉ थोड़ा सा ट्रिकी हो जाता है बच्चों के लिए। तो लॉ में क्या करना चाहिए हमको, सबसे पहले ये ध्यान रखना कि पाँच नंबर का एलएलपी आएगा, क्वेश्चन टू बी, वो पाँच नंबर एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड आता है। उसके लिए क्या पढ़ें सर, एक तो विसल ब्लोअर पढ़ लो, विसल ब्लोअर वाला कॉन्सेप्ट, दूसरा पढ़ लो तुम सर जी फाइनेंशियल अकाउंट्स और का जो प्रिपेयर करने का, रिटर्न फाइल करने का, वो सब चीज़ थोड़ा देख लेना। और तीसरा सर जी ओपीसी का जो बेनिफिट्स है कि भैया, सॉरी एलएलपी का जो बेनिफिट्स है कि पार्टनरशिप का भी उसमें कुछ पार्ट है और उसका कंपनी का भी है, तो वो थोड़ा देख लेना। ये तीन चीज़ अगर तुम देख लेते हो तो तुम्हारा इससे काम हो जाएगा एलएलपी का। सर जी अगर सेल ऑफ गुड्स एक्ट का बात करें तो unpaid seller very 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 important आपके लिए, ये ध्यान रखना, इसको एकदम ढंग से करके जाइएगा। साथ में sir ji nemo dat quod non habet, no one can pass a better title to the goods to which he does not have any, ये पढ़ के जाना। तीसरा रिस्क पासेस विथ ओनरशिप, ये तीन कर लो इसके अंदर में, ये बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। सेकंड यूनिट में सिर्फ डॉक्ट्रिन ऑफ केविएट एम्प्टर करो, मेरे हिसाब से उससे काम हो जाएगा। सेकंड यूनिट का एक क्वेश्चन और, condition sink to the level of warranty किस किस केस में होता है, बस उतना ध्यान रखो। अगर हम यूनिट वन में आए तो यूनिट वन में डिफरेंस देखो, सेल और हायर परचेज के बीच का difference, sale and agreement to sell का डिफरेंस, ये दो तीन चीज देख लो, गुड्स का डेफिनेशन देख लो, डिलीवरी का डेफिनेशन देख लो, बस इतना बहुत है, इससे ज्यादा सेल ऑफ गुड्स एक्ट में दरकार नहीं है। इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट सर जी बाईस मार्क करीब का आता है, इसके अंदर में बहुत सारे क्वेश्चंस है। इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में क्या क्या देखा जाए सर, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में unit six very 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 important for you people. Contingent और क्वाजी आना ही आना चाहिए, दो में से कोई एक आ सकता है या दोनों आ जाए, कोई बड़ा बात नहीं, एक तो आएगा ही आएगा। तो यूनिट सिक्स पे पूरा फोकस रखो। यूनिट फोर तुम्हारे लिए उतना इंपॉर्टेंट है, फाइव उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा, ब्रीच डैमेजेस दोनों छोड़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है और नहीं आना चाहिए मेरे हिसाब से। यूनिट फोर में अगर जाओगे तो याद रखना अप्रोप्रिएशन ऑफ पेमेंट का कॉन्सेप्ट ध्यान रखो। साथ में sir ji quantum meruit, suit upon quantum meruit होता था याद है, तो एज मच एज अर्न्ड वो वाला पार्ट जरूर देख लेना, वो तुम्हारा उसके अंदर में ब्रीच में, बस उतना उसका वो पार्ट जरूर देख लो। उसके बाद सर अपना contracts need not be performed, waiver of performance, ये सब जो चीज होता था वो ध्यान रखना। नोवेशन और अल्टरेशन के बीच का डिफरेंस देख लो, इतना करने से ये काम, रेस्टिट्यूशन देख लेना, बस बहुत है। यूनिट थ्री में अगर जाते हैं तो सर जी अपने को ध्यान रखना, agreement suppose to public policy very important, उससे रिलेटेड केस लॉ देख लो। वेजरिंग और इंश्योरेंस के बीच का जो डिफरेंस होता है वो देख लेना। और तीसरा कोर्शियन और अनड्यू इन्फ्लुएंस के ऊपर बहुत एम्फेसिस रखना, इसका डिफरेंस भी पूछ सकता है या फिर इसका सर जी आपको कोई केस लॉ वेस लॉ करके कुछ पूछ लेगा, that was very important. Unit two में अगर हम जाएँगे तो सर जी कंसिडरेशन से रिलेटेड है, कंसिडरेशन थोड़ा सा भाई मेरे हिसाब से कंसिडरेशन में सिर्फ तुम क्या देखो, डेफिनेशन देख लो कंसिडरेशन का, और सर जी कंसिडरेशन में भी पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर ये सब जो पार्ट है ना, ये थोड़ा सा देखना और कुछ मत देखना, ज्यादा कुछ दरकार नहीं है कंसिडरेशन में, एकदम दरकार नहीं है। हाँ, माइनर्स पोजीशन जरूर देख लेना, माइनर वाला कॉन्सेप्ट जो यूनिट थ्री का फर्स्ट पार्ट है तुम्हारा, माइनर जरूर देख के जाना, मेरे हिसाब से माइनर इंपॉर्टेंट रहेगा। पर्सन कॉम्पिटेंट टू कॉन्ट्रैक्ट जो वाला पार्ट था उसका माइनर वाला पार्ट देख के चले जाना। यूनिट वन में अगर जाओगे तो वॉइड और वॉइडेबल का डिफरेंस देख लो, उससे रिलेटेड ज्ञान रखना दिमाग में, वो पूछ सकता है। दूसरा चीज, offer must be made with a view to obtain the consent of the offer, ये सब जो कंडीशन है ना ऑफर को लेके, उसके अंदर में offer and invitation to offer का डिफरेंस याद रखिएगा। Offer and invitation to offer का केस लॉ पढ़ लो, उसका डिफरेंस देख लो, वो ध्यान रखना। बाकी मेरे को नहीं लगता यूनिट वन में कोई दरकार है, इतना कर लेने से आपका ये हो जाएगा। When I go to the companies act, companies act में वन पर्सन कंपनी देखिए, डॉर्मेंट कंपनी देखिए, इनएक्टिव कंपनी देखिए, होल्डिंग एंड सब्सिडरी कंपनी देख लो, बस इतना देखो इस पार्ट में। लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट वेल छपना चाहिए इस बार, कंफर्म है मेरे को लग रहा है, आना चाहिए। साथ में doctrine of indoor management and doctrine of constructive notice, बस और कुछ मत पढ़ कंपनीज एक्ट से, तेरा इतना करने से हो जाएगा। अगर हम सर जी पार्टनरशिप एक्ट में जाएं तो पार्टनरशिप में क्या पढ़ना चाहिए मेरे हिसाब से, रजिस्ट्रेशन बेनिफिशियल है या नहीं, या कंपलसरी है कि नहीं, लास्ट यूनिट वाला, बस इतना पार्ट कर उससे और कुछ मत देखना। पहला वाला दो पेज जो है बस उतना देख के चला जाओ। सर जी उसके पहले वाला यूनिट में अगर हम जाएं तो याद रखना can a partner be expelled from the partnership, तो एक्सपल्शन का जो सेक्शन 33 का तीन तो कंडीशन है और उसके अंदर में ट्रू एंड फेयर व्यू वाला जो तीन कंडीशन है वो देख लेना, वो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। माइनस पोजीशन इन पार्टनरशिप ना दरकार नहीं है, नॉट नीडेड। इंप्लाइड अथॉरिटी बहुत इंपॉर्टेंट है, तुम्हारे आना चाहिए। सर जी इसके बाद मेरे को क्या ध्यान रखना है, सर जी यूनिट वन में चले जाओ। यूनिट वन में क्या है अपने पास सर जी, पार्टनर्स का डिफरेंट टाइप्स है और पार्टनरशिप का डिफरेंट टाइप्स है, बस इतना देखो और कुछ मत देखो। ट्रू टेस्ट ऑफ पार्टनरशिप पूछा तो पूछ सकता है, अदरवाइज मेरे को नहीं लगता उतना इंपॉर्टेंट है, बस इतना करिए, इससे आपका लॉ पूरा कवर हो जाएगा। बीसीआर को लेके हम आपसे फिर कल मिलेंगे और उसके अंदर में जो इंपॉर्टेंट है वो हम आपको बताएंगे। तब तक तुम ये टारगेट करो कि कल जब तक मेरा शाम को तुम्हारे पास वीडियो है चार बजे तक, तब तक तुम्हारा ये सारा कंप्लीट होना, हो जाना चाहिए। प्रिपेयर करो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट से पहले, ये ध्यान रखना, and be prepared with the case laws please. Thank you, all the very best for your exam which is happening day after tomorrow. Thank you.